Good evening friends and my dear students, welcome to our channel. मैं Rajendra Mandloi आपका हमारे चैनल पर स्वागत करता हूं। आज का हमारा टॉपिक है lesson number 14, class 12th, general English MP board, India vision 2020, है ना। तो इसके क्वेश्चन आंसर को हम देख रहे हैं। पिछले वीडियोस यदि आपने नहीं देखे हैं तो उन वीडियोस को देखने के लिए आप प्लेलिस्ट में विजिट करें, प्लेलिस्ट में आपको सारे वीडियोस मिल जाएंगे। चलिए, पहला क्वेश्चन है, what makes the author believe that India is ready for action now. <clears throat> ऐसी क्या चीज़ थी जो लेखक को इस बात का विश्वास दिलाती है कि भारत अब कुछ करने के लिए आतुर है, है ना। तो ऐसी क्या चीज़ थी, देखते हैं। The fact that now a large part of our population is young and raring for change makes the author believe this. लेखक को इस बात का विश्वास इसलिए होता है कि भारत की अधिकांशतः अब जो जनसंख्या है वह कैसी है, यंग एंड रेयरिंग है, यंग है, युवा है और वो कुछ करने के लिए आतुर है। क्वेश्चन नंबर टू है, <clears throat> why did the private sector in the past independence India suffer from lack of self confidence, है ना। तो इस क्वेश्चन के अर्थ को यदि समझा जाए, जब भारत स्वतंत्र नहीं हुआ था उस समय की बात हम यदि करें तो प्राइवेट सेक्टर में आत्मविश्वास की कमी क्यों थी, मतलब आत्मविश्वास का अभाव क्यों था। तो देखते हैं क्यों था। It was because, ऐसा था क्योंकि at that time Indian industry was controlled by the government. उस समय भारत की जितनी भी इंडस्ट्रियां थी वह सब गवर्नमेंट के कंट्रोल में थी। People required licenses, licence and permit to launch new ventures, मतलब कुछ भी नई चीज़ करने के लिए, उनको जोखिम उठाने के लिए या कुछ नया करने के लिए उनको लाइसेंस और परमिट की आवश्यकता होती थी। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, describe the modern achievements of Indians. Bharat के आधुनिक अचीवमेंट्स के बारे में बताइए या वर्णन कीजिए। तो जो मॉडर्न अचीवमेंट्स हैं उनका वर्णन करते हैं। देखिए, we have launched our own missiles, हमने हमारी स्वयं की मिसाइल्स लॉन्च की। Our IT companies and auto component manufacturers are among the rest in the world, है ना। ऑटो कंपोनेंट्स जो हैं वो भी हमारे देश में मैन्युफैक्चर होते हैं और पूरे विश्व में उन बेस्ट हैं। थर्ड की ओर बात करें, एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन is soaring, है ना। सोरिंग का अर्थ होता है ऊपर उठना या उड़ान भरना। तो हमारे कृषि के जो प्रोडक्शन हैं वह भी काफ़ी ऊंचाइयों को छू रहे हैं। क्वेश्चन नंबर इसी का फोर्थ पॉइंट है, our pharmaceutical industries are capturing world, है ना, मार्क कैप्चरिंग वर्ल्ड मार्केट्स। हमारे जो फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज हैं वह भी दुनिया के दुनिया भर के मार्केट्स को कैप्चर कर रही हैं। And are set to invent new drugs, और नई नई जो दवाइयाँ हैं, ड्रग्स हैं, उनको भी वह इन्वेंट करने के लिए तैयार हैं। पांचवा पॉइंट है इसी में, Indian Professionals are be recognised in their achievements in all parts of the world. विश्व भर के अन्य हिस्सों में भी भारत के जो प्रोफेशनल्स हैं उनको भी रिकॉग्नाइज्ड किया जा रहा है हमारे अचीवमेंट के लिए। आगे क्वेश्चन नंबर फोर की ओर चलें तो क्वेश्चन नंबर फोर है what is the contribution of satellite communication in increasing the awareness, है ना। तो इसके अर्थ को यदि देखा जाए क्वेश्चन नंबर फोर, बढ़ती हुई जागरूकता में दूर संचार का क्या योगदान है, है ना। जो कम्युनिकेशन ऑफ सैटेलाइट है या सैटेलाइट कम्युनिकेशन है, इसका क्या योगदान है, तो देखते हैं। Satellite communication exposed people to existing realities in the world, है ना। विश्व भर की जो वास्तविकता है उनको उजागर करती है। एक्सपोज्ड का अर्थ होता है उजागर करना या सबके सामने लाना। Why not in India, Bharat में क्यों नहीं, is a question which arose in the minds of viewers. जो भी इस बात को देखते हैं, सुनते हैं, जो व्यूअर्स होते हैं उनके दिमाग में बात उठती है। सो अवेयरनेस इंक्रीज्ड, इसलिए जो जागरूकता है वो बढ़ी। This is the communication of satellite communication. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलें तो क्वेश्चन नंबर फाइव है, what are the impediments in India's developments. Impediments का अर्थ होता है बाधा, है ना। तो भारत का जो विकास है उसमें कौन-कौन से इम्पेडिमेंट्स या कौन-कौन सी बाधाएँ आ स-, आती हैं, जैसे पेरवेसिव करप्शन, सर मतलब सब दूर व्याप्त जो भ्रष्टाचार है, माइंडलेस ब्यूरोक्रेसी, ब्यूरोक्रेसी का अर्थ होता है नौकरशाही, एंड ग्रीडी पॉलिटिशियन और स्वार्थी राजनेता are the impediments of India's development. यही वो चीज़ें हैं जो भारत के डेवलपमेंट में रोक रोकथाम या इम्पेडिमेंट्स बाधा उत्पन्न करती है। क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर चलें, what place does agriculture occupy in vision 2020। देखिए, याद करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आपको क्वेश्चन समझ में आना चाहिए। तो क्वेश्चन यहाँ पर क्या कह रहा है, विजन 2020 में कृषि का क्या स्थान है, तो देखते हैं। Agriculture would have become very remunerative to farmers with the success of second green revolutionary. India will have surplus food production to the world after domestic consumption is met. मतलब यहाँ पर एक वर्ड आया है सरप्लस, इसका अर्थ होता है जब कोई वस्तु या किसी वस्तु का जब हम उत्पादन करते हैं तो हमारे घरेलू उपयोग करने के बाद में जो बचता है उसको दूसरी जगह बेचना या उसका निर्यात करना। तो ऐसा भारतीय कृषि का आज योगदान है, मतलब इतना प्रोडक्शन जो हो रहा है ताकि उसको बाहर निर्यात किया जा सके। What role would Indian industry play in the coming years, आने वाले समय, समय में, आने वाले वर्षों में भारतीय इंडस्ट्रियाँ जो हैं वह कैसा रोल प्ले कर सकती है, तो देखते हैं।
The Indian manufacturing sector will be the major, uh, major national and world player in machine tools, है ना, foundry, foundry and transport equipment, है ना। तो भारत के जो मैन्युफैक्चरिंग, अ, इंडस्ट्रीज़ हैं, जो सेक्टर हैं, वह, वह विश्व भर में अपना अच्छा रोल प्ले कर सकती है, है ना। जैसे फाउंड्री है, ट्रांसपोर्ट में मशीन टूल्स हैं, इस प्रकार के इक्विपमेंट में। Many engineering products will be designed and made in India, मतलब बहुत से इंजीनियरिंग प्रोडक्ट्स जो हैं वो भारत में डिज़ाइन हो रहे हैं। India will be the manufacturing centre of the world, और भारत जो है वो मैन्युफैक्चरिंग सें-, अ, विश्व का मैन्युफैक्चरिंग सेंटर होगा, will be means होगा। आगे क्वेश्चन नंबर 8 की बात करें, in which area India will become a global leader, किस क्षेत्र में भारत ग्लोबल लीडर होगा? तो India will emerge as a global leader in the service sector, है ना, सर्विस सेक्टर में भारत ग्लोबल लीडर के रूप में उभरेगा। Providing excellent service within the country and outside, मतलब सिर्फ भारत में ही नहीं, भारत के बाहर मतलब पूरी दुनिया में भी एक्सलेंट सर्विस प्रदान करेगा। ये हम vision 2020 की बात कर रहे हैं ना। How can good infrastructure contribute to development, infrastructure जो है एक अच्छा इंफ्रा, इंफ्रास्ट्रक्चर मतलब एक ढांचा, अ, डेवलपमेंट में किस प्रकार से योगदान दे सकता है? तो इसका आंसर होगा a good infrastructure believes the need of development. Question number 10 की बात करें, how can we realise the vision, हम vision 2020 को कैसे महसूस कर सकते हैं, कैसे समझ सकते हैं, कैसे इसका रियलाइजेशन कर सकते हैं? तो the vision will not be realised spontaneously, जो विजन है वो अपने आप ही रियलाइज नहीं होगा। Nor can it be left to the government, planners, scientist, economist, मतलब ये सिर्फ किसी, अ, मतलब गवर्नमेंट, योजनाकर्ताओं, वैज्ञानिकों और अर्थशास्त्रियों से भी नहीं होगा। Alone everyone has a role to play, हमें और भारत के हर व्यक्ति को अपना रोल पहचानना होगा और उसके प्रति काम करना होगा। Each and every person in India, मतलब भारत के प्रत्येक व्यक्ति को अपना रोल प्ले करना होगा यदि हम vision 2020 को सार्थक करना चाहते हैं। We should act now, हमें कार्य करना होगा। And persevere of any setbacks we may face along the way, और भले ही इसमें हमारे, हमें कितने भी सेटबैक्स मिले, सेटबैक्स मतलब होता है, हाँ, असफलता होना या दिक्कतों का सामना करना। क्वेश्चन नंबर 11 की बात करें, how can we initiate the example of Japan and Germany. Japan और जर्मनी ने जिस प्रकार से एक उदाहरण, एक मिसाल प्रस्तुत की है, क्या इस प्रकार से हम अपने देश को आगे बढ़ा सकते हैं?
देखिए, जब उन्नीस सौ उनचालीस में द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था, इसके बाद जापान और जर्मनी की हालत जो है वो काफ़ी सख्ता हो गई थी। उसके बावजूद आज वो विश्व में एक विकसित देश में गिने जाते हैं। तो क्या हम अपने आप को इस प्रकार से विकसित कर सकते हैं, ऐसा इस ये क्वेश्चन कह रहा है। We can initiate Japan and Germany who were destroyed by world war second, है ना। मतलब जापान और जर्मनी जो है वर्ल्ड वार सेकंड में पूरे तरीके से नष्ट हो चुके थे। And by their sincere effort, और उनके सिंसियर एफर्ट के द्वारा they have become develop developed nation, और वह विकसित देशों में गिने जाते हैं। We also must catch their spirit of hard work, उनके कठोर परिश्रम को हमें कैच करना चाहिए, उनसे सीखना चाहिए। <clears throat> Industry and love for their nation, और उन्होंने जो अपने राष्ट्र से प्रेम किया और उनके प्रति जो योगदान दिया है वैसा हमें करना चाहिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की बात करें, how has the Indian IT industry grown, भारतीय इंडिया IT industry कैसे बढ़ सकती है, है ना, या बढ़ी। तो Indian IT industry has grown, है ना, बढ़ चुकी है। From initially virtually nothing to an industry winning India much global recognition. Question number thirteen की बात करें, how can we help in the establishment of a stable framework of government. Question number thirteen की बात करें, इसका अर्थ होना चाहिए हम किस तरह शासन के एक स्थायी ढांचे की स्थापना में सहायता कर सकते हैं। मतलब शासन कोई फ्रेमवर्क ऑफ गवर्नमेंट का जो स्टेबल फ्रेमवर्क है तो उसमें हम किस प्रकार से सहायता कर सकते हैं। हम मतलब कौन, लोकल पीपल या आम आदमी। With a stable framework of government no development is possible, मतलब स्टेबल फ्रेमवर्क के बिना कोई राष्ट्र या सरकार विकास नहीं कर सकती। The designs should be realise their rights and duties, मतलब जो सिटीजन है, है ना, नागरिक हैं, उनको भी इस बात का एहसास होना चाहिए और उनके क्या राइट्स हैं, उनकी क्या ड्यूटी है, ये हमें समझना चाहिए। Only then the establishment of stable framework of government is possible, ऐसा होगा तभी स्टेबल फ्रेमवर्क जो है वह संभव है और हम गवर्नमेंट की भी हेल्प कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, make a list of civic duties as suggested by doctor Kalam. Doctor A P J Abdul Kalam द्वारा जो एक नागरिक के कर्तव्य हैं वो बताए गए हैं, उनकी एक लिस्ट बनाई है। तो चलिए लिस्ट बनाते हैं। पहला है पार्टिसिपेट इन सिविक प्रोग्राम्स, है ना, हमें जो सिविक प्रोग्राम्स हैं उनमें पार्टिसिपेट करना चाहिए। जैसे सिविक प्रोग्राम क्या क्या है, cleaning up a local park, जैसे हमारे घर के पास या मोहल्ले में, गांव में, शहर में लोकल पार्क है तो उसको साफ़ रखना चाहिए। प्लांटिंग ट्रीज़, पेड़ पौधे लगाना चाहिए। Helping <clears throat> in in unprivileged children, जो पिछड़े हुए बच्चे हैं, है ना, उनकी हमें मदद करनी चाहिए। कीपिंग स्कूल कैंपस Keeping school campus clean, और हमारा जो स्कूल का जो कैंपस है उसको हमें साफ़ रखना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 15 है, how has Singapore become one of the cleanest city in the world. Singapore दुनिया में सबसा, सबसे साफ शहर माना जाता है, तो वह कैसे हुआ? पढ़ते हैं। Singapore was once an untidy city. Untidy का अर्थ होता है गंदा या फिर भद्दा सा लगने वाला। सिंगापुर एक समय में अनटाइडी सिटी माना जाता था, जहाँ साफ सफाई की कमी थी। Today due to programmes started by the government and willing assisted by citizens, it has become one of the cleanest city in the world. Government के द्वारा आयोजित किए गए कार्यक्रम और उन कार्यक्रमों में जो वहाँ के जो सिटीजन हैं उनके असिस्टेड, असिस्टेड का अर्थ होता है सहायता करना, योगदान करना, इसकी वजह से सिंगापुर जो है दुनिया का सबसे साफ स्वच्छ शहर माना जाता है। अब आपके लिए मैं एक होमवर्क दे रहा हूँ कि मध्य प्रदेश का सबसे स्वच्छ या भारत का सबसे स्वच्छ शहर कौन सा है, उसका नाम आप मुझे कमेंट्स करके बताएंगे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 16 की बात कर रहे हैं। What does doctor Kalam mean by having an indomitable spirit. Doctor A P J Abdul Kalam के अनुसार इंडोमिटेबल स्पिरिट का क्या अर्थ है? इसका देखो, इसका मतलब होता है कभी हार ना मानने वाली भावना। तो इसका क्या मतलब होता है? उनका मतलब है he means firstly you should have an aim and work for it. उनका ये मानना है कि सबसे पहले तो हमें एक लक्ष्य साधना चाहिए कि मुझे ये करना है, लक्ष्य बनाना चाहिए, उसके बाद में उसके प्रति हमें कार्य करना है। दूसरा है <clears throat> secondly if you becomes if you if you encounter some problems while doing so, ऐसा करने में यदि आपको समस्याओं का सामना करना पड़ता है, you do not allow them to be your master, तो उन समस्याओं को अपने ऊपर हावी नहीं होने देना है। Become master of the problems, और प्रॉब्लम का पर, पर हमें हावी होना है। डिफीट देम एंड सक्सीड, उनको हराकर हमें सफलता प्राप्त करनी है। किनको हराकर? समस्याओं को हराकर। क्वेश्चन नंबर 17 है, what effects could the ignited mind working with indomitable spirit produce. देखिए क्वेश्चन का अर्थ क्या हो रहा है। सबसे पहले तो हम ये समझ लें कि इग्नाइटेड माइंड क्या होता है। इग्नाइटेड का अर्थ होता है प्रज्वलित होना और माइंड मतलब मस्तिष्क। तो जो इंडोमिटेबल स्पिरिट है, कभी ना हार मानने वाली जो भावना है, उसमें इग्नाइटेड माइंड मतलब प्रज्वलित मस्तिष्क किस प्रकार से मदद कर सकता है, है ना। तो डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम का ये मानना है कि हमारे देश के जो युवा वर्ग हैं उनका माइंड क्या है, इग्नाइटेड माइंड है। तो देखते हैं, when ignited mind work with indomitable spirit, जब प्रज्वलित मस्तिष्क कभी ना हार मानने वाली भावना दोनों एक साथ मिलकर यदि कार्य करते हैं, a prosperous happy and safe India is assured. तो निश्चित रूप से भारत एक धनवान, धनी, प्रॉस्परस, खुश और सुरक्षित देश निश्चित रूप से होगा, ऐसा उनका मानना है। ठीक है दोस्तों, तो ये चैप्टर नंबर 14 के क्वेश्चन आंसर हमने देखे हैं। पिछले वीडियोज़ यदि आपने नहीं देखे हैं तो उन वीडियोज़ को आप प्लेलिस्ट में जाकर ज़रूर देखें। साथ ही प्लेलिस्ट में आपको text book, work book, grammatical portion, है ना, राइटिंग स्किल, सभी चीज़ें आपको मिलेंगी, तो आप अपनी class 12th की तैयारी अच्छे से कर सकते हैं। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही एक रिक्वेस्ट ज़रूर करूंगा कि आप अपने फ्रेंड्स, रिलेटिव, क्लासमेट्स के पास हमारे इन वीडियोस को शेयर करना ना भूलें। Thank you very much for watching.